सितारों से सजीव हवा में मिली हुई एक रात, गुलाबी रंग की रोशनी से भरी हवेली के बगीचे में कुछ रहस्यमय घटनाएं हो रही थीं। बगीचे की ओर एक नए महाराजा ने कदम रखा था, जिसने इसे अपना नया घर बनाने का निर्णय किया था। महाराजा की आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जो उसकी पहली पत्नी की मौत के बाद बढ़ी थी। उसने गहरे रहस्यों को बांधा हुआ था, जिनमें से एक था एक चमत्कारी मणि, जो खोजने पर हर किसी को खुशियां दे सकता था। बगीचे के कोने में एक जादुई पत्थर में बंद हुआ यह चमत्कारी मणि था, जिसे धूप में रखने से वह महाराजा को अद्वितीय शक्तियों का हासिल हो रहा था। लेकिन इस रहस्य को खोजने की कोशिश करने वाले कई लोगों ने गुमराही में अपनी जिंदगी गंवा दी थी। एक रात महाराजा की चारों ओर की रात काली थी और उसने अपने विशेषज्ञों को चमत्कारी मणि की खोज के लिए निर्देशित किया। सभी लोग उत्साहित थे, लेकिन एक गहरी भयानक रात में वह चमत्कारी मणि की खोज में निकले। चरणों की आवाज, भूतिया हवा और रात के अंधेरे ने रहस्य की ओर बढ़ने वाले को रोका, लेकिन वह नहीं हारा। अचानक उसने बगीचे के कोने में चमत्कारी मणि को धूप में पाया। मेरे सभी प्रशिक्षुओं को धन्यवाद, इस चमत्कारी मणि की खोज में हम सफल रहे हैं, महाराजा ने कहा और सभी ने उसे दी गई धूप में साझा किया। एक नई शुरुआत, एक नया जीवन शुरू हुआ, जिसमें चमत्कारी मणि की शक्ति ने सभी को सुख और समृद्धि की ओर अग्रसर किया।